Hello students, welcome back to my channel Being Pharmacist. और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे about the Staff Selection Commission SSC pharmacist vacancy के सिलेबस के regarding. So SSC pharmacist vacancy के एक वीडियो मैंने ऑलरेडी चैनल पे डाला था आ, करीब तीन हफ्ते पहले, और उसमें मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। आ, करीब तीन हज़ार से चार हज़ार व्यू मिल चुका है मुझे, एंड बहुत सारे कमेंट्स आ गए हैं। तो कमेंट्स में आपने ने बहुत कॉमन क्वेश्चंस पूछा है आ, सारे मैक्सिमम, तो उनका रिप्लाई करेंगे आप, जो कि बहुत इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन होगा आपके लिए, उनको भी थोड़ा सा सुन लीजिएगा। Then हम लोग डिस्कस करेंगे द सिलेबस एंड आपको कहाँ से ये प्रिपेयर करना है एंड कैसे किस लेवल का प्रिपरेशन करना है। तो ये है हमारा Physics 2022 selection post pharmacist allopathic, जिसका एजुकेशनल Qualification लेवल है टेन प्लस टू, मतलब हायर सेकेंडरी। ये Pharmacist वैकेंसी होते हुए भी इसका लेवल ग्रेजुएशन लेवल का नहीं है, क्योंकि अगर आपको एसएससी के बारे में कुछ पता है तो एसएससी तीन तरीके से होता है। एक होता है मैट्रिकुलेशन लेवल में, एक होता है ग्रेजुएशन लेवल में, और एक होता है सीएचएसएल, जैसे कि वो है हायर सेकेंडरी, मतलब ट्वेल्व के बारे में। तो डिप्लोमा के बारे में ऐसे कुछ खास यहाँ पे तो है नहीं अलग से एसएससी के। तो डिप्लोमा, डिप्लोमा को सारे इंस्टीट्यूट गवर्नमेंट का एज क्लास ट्वेल्व मतलब हायर सेकेंडरी के बेस में ही वो लोग सोचते हैं, समझते हैं। तो इसलिए जो एसएससी है वहाँ पे कोई अगर ट्वेल्व डिप्लोमा का वैकेंसी है तो वो उसका जो कोर्स करिकुलम है, उसका जो पोस्ट होगा, उसका जो रैंक होगा, उसका जो सैलरी पे स्केल होगा, एग्जाम होगा, सिलेबस होगा, वो सारे हायर सेकेंडरी लेवल का होता है, जैसे कि एसएससी सीएचएसएल सिमिलरली। ठीक है, तो एसेंशियल Qualification में आपने देखा था कि ट्वेल्थ पास चाहिए, Physics, Chemistry, Biology और equivalent from a recognised board और University. Diploma in pharmacy चाहिए विद दो साल का एक्सपीरियंस एंड आइदर और आपको चाहिए B pharm. Even if you are fresher you can apply, but you have to registered as a pharmacist under the act 1948। ठीक है, so this is the qualification and this is the subject also. तो हम लोग ये जो मैंने ओपन किया ये हमारे ईस्टर्न रीजन के लिए, आप लोगों ने वो वीडियो अगर नहीं देखा तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको हमारे चैनल पे जाना है। चैनल पे जाना, यूट्यूब में जाने के बाद आपको सर्च करना है वहाँ से बीइंग Pharmacist, जो कि हमारा चैनल है। चैनल में जाने के बाद आपको वीडियोस में नीचे थोड़ा सा जाना है। अगर आप जाएंगे तो आपको एक वीडियो मिलेगा इसके रिगार्डिंग, जैसे कि आप सब देख सकते हैं, SSC pharmacist vacancy 2022 qualification, caste, syllabus etcetera. So इस वीडियो में बहुत सारे मुझे रिस्पॉन्स मिला है, बहुत सारे कमेंट्स आए हैं, बहुत सारे लाइक्स आए हैं। यहाँ से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, सारे कुछ कर सकते हैं। कुछ बुक्स का लिंक भी मैंने यहाँ पे दिया है, वो भी डाउनलोड कर सकते हैं, और आज खुद भी और भी बुक्स का लिंक दूंगा मैं, उसको भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहले तो कमेंट्स को थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, क्या क्या कमेंट्स में आपका क्वेरी है। डियर सर, पीसीएम वाले अप्लाई कर सकते हैं क्या? यस, यू कैन अप्लाई, क्योंकि वहाँ पे साफ साफ लिखा है, अगर तुमने नहीं देखा, गौर नहीं किया, कि Physics chemistry botany, sorry physics chemistry biology और equivalent, और equivalent मतलब PCM ही होता है, ठीक है। सो I think बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन, uh, आंसर ये हो गया। Next, thank you for the great information, thank you very much. B pharma के लिए एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ज़रूरी है क्या? नो, B PHARM के लिए freshers candidate is applicable, no experience certificate needed, but yes of course registration certificate चाहिए। I am B pharma graduate and have 4 years experience in pharma marketing, please tell me am I eligible और नॉट? Pharma marketing का experience is not eligible, but as you are a B pharma graduate you don't need any kind of experience. Is local medical experience okay sir? No, local medical experience is not okay. Medical store का एक्सपीरियंस से होगा नहीं, हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस चाहिए, वो गवर्नमेंट या प्राइवेट हो सकता है, क्योंकि इन्होंने कोई जिक्र नहीं किया ऐसे पोस्ट में एक्सपीरियंस के बारे में, ठीक है। लेकिन I think, uh, जो मेडिसिन स्टोर का हो वो एक्सपीरियंस नहीं चलेगा। सर मैं आप B pharma 8 सेमेस्टर पे हूँ, मेरा रजिस्ट्रेशन अगस्त में हो जाएगा, क्या मैं फॉर्म फिलअप कर सकता हूँ? Yes, you can fill the form, but I think before the exam के एग्ज़ाम तक आपको शायद नहीं चाहिए, लेकिन एग्ज़ाम जब भी ख़त्म होगा आपको आपका रजिस्ट्रेशन मिल जाना चाहिए, वो आप अपने हिसाब से देख लीजिए। साइन करते टाइम एक ऑप्शन आ रहा है लेवल ऑफ Qualification, उसमें क्या फिल करूँ, because अभी मैं B PHARM 8 सेमेस्टर पे हूँ, एग्ज़ाम पेंडिंग है, तो तुम्हें आप, अगर अप्लाई करना है तो B PHARM में से ही अप्लाई करना होगा, ठीक है। Sir help me from essential Qualification of the post, B pharmacy का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो उसमें क्या फिल करूँ? B PHARM का ऑप्शन डेफिनेटली आ रहा है, just because your screen size is small. हमारा जो लैपटॉप है, मोबाइल है और जो स्क्रीन है ये बहुत स्मॉल है, तो ये जो पूरा लिखा है ना, जैसे आप देख सकते हैं 12th class से 1948 तक, ये बहुत ही एक लॉन्ग सेंटेंस है, तो ये पूरा लिखा रहता है Qualification के अंदर, इसीलिए आप पढ़ नहीं पाते क्योंकि हमारे जो स्क्रीन है उसमें ये पूरा फिट नहीं आता। Okay, I think you got. Sir D pharm के लिए एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ज़रूरी है क्या? Of course it's compulsory, 2 years का experience course. B pharm can fill this, yes. Experience के लिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल से करना है ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, बट गवर्नमेंट से है तो बेटर है। प्राइवेट में भी हो सकता है, ऐसा नहीं गवर्नमेंट में ही हो सकता है, क्योंकि जो गवर्नमेंट जॉब कर रहा है वो एसएससी में नहीं जा सकता है, तो सिर्फ गवर्नमेंट के लिए ऐसे कुछ एप्लीकेबल नहीं है। लेवल ऑफ Qualification क्या फिल करना है लॉगिन करते वक्त, लेवल ऑफ Qualification मैं कैसे बताऊँ, ये आपके ऊपर है। अगर आप ग्रेजुएट है तो ग्रेजुएट करो, अगर आप Diploma है तो Diploma करो, अगर आप मास्टर्स है तो मास्टर्स करो। While applying B pharm option is not copying, ये तो मैंने ऑलरेडी बता दिया। सर ईबीसी सर्टिफिकेट, ईबीसी क्या है भाई? सर ओबीसी होगा शायद, ओबीसी का सर्टिफिकेट 30 इयर्स। मुझे कहना है apply for pharmacist allopathy post. <clears throat> शायद आपको मैंने आंसर दे दिया है व्हाट्सएप में। Okay sir, I am 32 years with S C card. ये सारे आप लोग देख ले, आप लोग के रिलैक्सेशन तो लिखा है इस वीडियो में, मैंने पूरा डिस्कस किया, फिर भी ये कमेंट करने का कोई मतलब नहीं है। मैंने यहाँ पे पूरा दिखा दिया कि किस कास्ट के लिए क्या रिलैक्सेशन है। प्लीज़ पहले वीडियो को देखो कमेंट करने से पहले। इस PHARM D eligible? No, PHARM D are not eligible. Sir fees कितनी होगी जनरल की फॉर्म भरने की, और एक्सपीरियंस ज़रूरी है? Experience is compulsory if you are D pharm, if B pharm it not needed. And fees कितनी होगी? फीस है इसकी हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। Shreya Shukla, okay sir B pharm final year में हूँ, अभी टू मंथ्स पे कंप्लीट हो गया जाएगा, मैं अप्लाई कर सकता हूँ? अप्लाई कर सकते हो, बट अगर तुम जब ये लोग चाहेंगे इसके रजिस्ट्रेशन, जब तुम सबमिट अगर नहीं कर पाए तो your application would be cancelled. Sir एक से ज़्यादा रीजन में अप्लाई कर सकते हैं? हाँ डेफिनेटली, सेपरेटली कर सकते हो। SSC pharmacist second phase third phase exam का सिलेबस क्या होता है? ऐसा कुछ नहीं है, एक ही एग्जाम होता है। सर जी नमस्ते, छत्तीसगढ़ से अप्लाई कर सकते हैं क्या? प्लीज़ रिप्लाई ज़रूर कीजिएगा आप। <clears throat> छत्तीसगढ़ में तो रीजन नहीं है, छत्तीसगढ़ रीजन में तो कोई वैकेंसी नहीं है, आप दूसरे रीजन में अप्लाई कर सकते हैं। सर एक्सपीरियंस वाला ऑप्शन फिल ना करें तो कोई प्रॉब्लम? अगर बी फार्म हो तो एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, ठीक है। 12th क्लास में बायोलॉजी नहीं है, पीसीएम, हाँ पीसीएम अप्लाई कर सकते हो, अगर डी फार्म है तो अप्लाई कर सकते हो। सर टू दो साल में रिटेल मेडिकल स्टोर पर काम करता हूँ, रिटेल मेडिकल स्टोर में कुछ नहीं होगा। एज ए Pharmacist क्या फिल कर सकता हूँ? नो, यू कांट। अगर बी फार्म है तो फिल करो। एज ट्वेंटी सिक्स अप्लाई कर सकते हैं क्या चौन से? ये देख लो अपना अपना, ठीक है। चलो अभी बात करते हैं, ये वाला हो गया हमारा। हम लोग अभी बात करेंगे अबाउट द <clears throat> इसका सिलेबस के बारे में, ठीक है। चलो सिलेबस के बारे में बात करते हैं इसके। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं, ये है scheme of examination. Scheme of examination मतलब कैसे एग्जाम, कितने सब्जेक्ट रहेगा, कितने क्वेश्चन रहेगा। There will be three separate computer based examination consisting of the objective multiple choice questions for the post with minimal education qualification of the matriculation, higher secondary, graduation and other level. So आपको मैंने बता दिया कि आपका जो लेवल है वो है हायर सेकेंडरी लेवल का, even if you are B pharm graduate doesn't matter, ठीक है। सो क्वेश्चन पैटर्न सिमिलर है। फर्स्ट पार्ट ए में रहेगा जनरल इंटेलिजेंस, ठीक है। सेकंड पार्ट में रहेगा पार्ट बी में General Awareness, पार्ट सी में रहेगा Quantitative Aptitude, उसके अंडर लिखा है बेसिक एरिथमेटिक स्किल, ठीक है। Quantitative Aptitude मतलब मैथ, एरिथम उसके अंदर लिखा है बेसिक एरिथमेटिक स्किल, ठीक है। मतलब मैक्सिमम क्वेश्चन आएगा एरिथमेटिक से, ना कि ट्रिगोनोमेट्री, जियोमेट्री, अलजेब्रा यहाँ से नहीं आएगा, सिर्फ एरिथमेटिक से आएगा। और उसके अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो तो मैं बताऊंगा ही वीडियो के लास्ट में। English बेसिक नॉलेज, ठीक है। बेसिक नॉलेज मतलब English का बेसिक नॉलेज ग्रामर है, क्योंकि एक जो स्टूडेंट है वो English में सबसे पहले क्या सीखता है? Grammar, right. Because if you don't know grammar You can't like learn English. तो इनका 25, 25, 25, 25 टोटल क्वेश्चन रहेगा, जिसमें मार्क्स रहेगा 50 करके। 60 मिनट है time, 80 minutes for candidate eligible for scribes as per paras, ये आप लोगों के लिए नहीं है। There will be negative marking of 0.50 marks for each wrong answer, ठीक है। चलो, तो यहाँ पे कुछ और चीज़ लिखा है, जैसे कि skill test, typing, data entry, computer provision से will be prescribe essential qualification. ये आपके लिए नहीं है क्योंकि हमारा नॉन टेक्निकल कोर्स, अ, पोस्ट है, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। चलो, यहाँ पे और कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे कुछ नहीं है। हम लोग अभी बात करेंगे सिलेबस के बारे में। तो सो अभी हम लोग बात करेंगे हायर सेकेंडरी लेवल जो कि हमारे लिए एप्लीकेबल है, इसके सिलेबस के बारे में, ठीक है। सो सबसे पहले जो, आ, सब्जेक्ट है वो है जनरल इंटेलिजेंस। ध्यान से सुनो, it would include questions from both verbal and non verbal type, ठीक है। The test will include questions from semantic analogy, symbolic operation, symbolic and number analogy, trends, figure analogy, space orientation, semantic classification, Venn diagrams, symbolic and number classification, drawing in inferences, figural classification, punched hole pattern folding and unfolding, symmetric series, figural pattern folding and completion, number series, embedded figures, figural series, critical thinking, problem solving, emotional intelligence, word building, social intelligence, coding and decoding, other topics, uh, if any numerical operation. तो जनरल इंटेलिजेंस का सिलेबस है ये। अभी इसको देखकर आपके शायद होश उड़ गया है कि यार ये तो कुछ समझ में नहीं आया, क्या बोला सर ने। तो जनरल इंटेलिजेंस जो सब्जेक्ट है इसका जो क्वेश्चंस है, जब तक आप लोग क्वेश्चंस नहीं देखेंगे ना, मिनिमम टू मैक्सिमम जब तक हम लोग 5 टू 10 क्वेश्चन पेपर सॉल्व नहीं करेंगे अपने आप से, तब तक आप जनरल इंटेलिजेंस को छू भी नहीं पाएंगे इन एग्जाम में। मिनिमम टेन, मिनिमम 10 क्वेश्चन सीरीज को आप लोग प्रिपेयर करें। कहाँ से प्रिपेयर करना है लास्ट में मैं बताऊंगा, ठीक है। किस तरीके का क्वेश्चन आएगा इनमें से जो आपने देख के समझ में नहीं आएगा। देखिए यहाँ पे तो पहले आ जाएगा लॉजिकल Reasoning आएगा। लॉजिकल Reasoning मतलब जहाँ पे ड्राइंग्स दिया जाएगा फिगर आउट करने के लिए, फिगर आउट करने के लिए <clears throat> एक का क्वेश्चन रहेगा। फिर रहेगा triangle rectangular number figure out करने के लिए क्वेश्चंस, क्रिटिकल थिंकिंग क्वेश्चन रहेगा, रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स को लेकर, एज रिलेटेड प्रॉब्लम्स को लेकर थिंकिंग में क्वेश्चन रहेगा। देन नंबर सीरीज को लेकर रहेगा, ठीक है, नंबर को इधर उधर करके एक, अ, रहेगा सिर्फ नंबर सीरीज। फिर नंबर से, अ, अल्फ़ाबेटिकली क्वेश्चंस रहेंगे। अभी देखो जब तक तुम, अ, क्वेश्चंस को देखोगे नहीं ना, कुछ समझ में नहीं आएगा।
ठीक है। फिर, अ, बस अभी के लिए सुन लो थोड़ा सा सिलेबस। फिर कोडिंग से क्वेश्चन रह गए। कोडिंग मतलब <clears throat> ऐसे कुछ अल्फ़ाबेट्स दिए जाएँगे वहाँ से, तो उस कोडिंग के हिसाब से एक वर्ड दिया जाएगा, उसका क्या नाम होगा, ठीक है। तो ये रहेगा कोडिंग के क्वेश्चन। सो ये जब तक आप लोग क्वेश्चंस नहीं देखेंगे एसएससी का, अब तक कुछ पता नहीं चलेगा। देन नेक्स्ट देखो General Awareness. सो General Awareness का मतलब है, in another way General Awareness, general knowledge and current affairs are similar kind of, ठीक है। Questions are designed to test the candidate's general awareness of the environment and application to the society. General awareness मतलब आप as a general candidate, as a general public of India, आपको क्या अवेयरनेस है, आपको क्या नॉलेज है आपने अपने जो सोसाइटी के बारे में, अपने एनवायरनमेंट के बारे में, आपके चारों तरफ जो हो रहा है, जो जियोग्राफी, जो हिस्ट्री है आपका, जो कल्चर्स है हमारे, जो इकोनॉमिकल सीन्स है, जो पॉलिटिकल सीन है, जो साइंटिफिक रिसर्च का सीन है, तो हमको उसके बारे में पता कितना है as an Indian, as an Indian student, as an Indian public. This is our General Awareness. This is somehow difference from current affairs. Current affairs से सिर्फ आपको पूछा जाएगा कि क्या क्या हुआ है करंट, uh, रिसेंटली। General Awareness मतलब यहाँ से कुछ मतलब सिर्फ करंट मतलब लास्ट तीन चार मंथ का आ सकता है, लास्ट एक साल में आ सकता है, लेकिन यहाँ पे हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, फिर, uh, साइंटिफिक रिसर्च, uh, डिफरेंट साल साइंटिफिक, uh, जो इन्वेंशन का कुछ मतलब कहीं से भी क्वेश्चन यहाँ पे आ सकता है, आपको कितना पता है आपके देश के बारे में, ठीक है। This is the matter of fact in General Awareness. So ठीक है, ओके। फिर भी एक बार मैं इसको पढ़ देता हूँ। Questions are designed to test the candidate's general awareness of the environment and the application to the society. Questions are also designed to test the knowledge of current events. मैंने बोला ना कि General Awareness में सारे चीज़ इंक्लूड है, even current affairs. So current affairs में General Awareness इंक्लूड नहीं है, लेकिन General Awareness में करंट अफेयर्स इन्वॉल्व है। And of such matters of everyday observation, experience in the scientific aspect as may be expected of an educated person. The test will include the questions relating to India and its neighboring countries, especially pertaining to history, culture, geography, economical scene, geo-, general politics and scientific research. That means, uh, सिर्फ इंडिया नहीं, इंडिया का जो नेबरिंग कंट्रीज है उनके बारे में भी आपको जानना है। ओके, नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे Quantitative Aptitude के बारे में। Quantitative Aptitude मतलब मैथ ही होता है, जिसमें सिर्फ एरिथमेटिक से ही क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री और जो सारे हैं, जियोमेट्री, इनमें से क्वेश्चंस नहीं आते हैं जनरली एसएससी पीएससी में। सो अरिथमेटिक अगर आपका अच्छा है या फिर अच्छा था, then you are most welcome. देखो Quantitative Aptitude में arithmetic, number system, Computation of the whole number, decimal, centimal, fractions, relationship between the number of fundamental arithmetical operation, percentage ratio, proportion, square roots, average, interest, specifically interest में एक क्वेश्चन आता है, profit and loss, discount, partnership business management, mixture and alligation, time and distance, ये तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, time and distance, time and work, ये ठीक है। अभी अलजेब्रा से देखो, कुछ कुछ अलजेब्रा से भी आएगा, basic algebraic identities like school algebra and elementary surds like and graph, कुछ लीनियर इक्वेशंस। जियोमेट्री से समहाउ मतलब कुछ कुछ मतलब बेसिक एकदम बेसिक अलजेब्रा का बेसिक एकदम स्कूल वाला अलजेब्रा थोड़ा सा देख लेना। एंड जियोमेट्री का एकदम normal triangle, various kind of triangle centres, configuration, similarity of triangle, circles and chords, triangles, मतलब एकदम नॉर्मल पिरामिड, ठीक है। बेस ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री में कुछ complementary angles, height and distance का कुछ मैथ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट था हमारे टेंथ के सिलेबस में, उसको एक बार देख लेना, ठीक है। जो कि जनरली ऐसे टाइप का क्वेश्चन रहता था ना, उनको थोड़ा सा एक बार देख लेना, जिसमें से pie chart, histogram, then bar diagram, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, <clears throat> ठीक है। लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन आएगा एरिथमेटिक्स से। स्पेसिफिकली मैं बात करूँ तो हाइट एंड डिस्टेंस से मैथ आएगा, एज से मैथ आएगा, स्पीड एंड डिस्टेंस से मैथ आएगा। स्पीड किसी भी तरीके से हो सकता है, रेलवे का स्पीड, बस का स्पीड, किसी भी तरीके का, इंसान का खुद का स्पीड चलने का, सो ऐसे तरह का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। लास्ट में हम लोग बात करेंगे English के बारे में, जो लास्ट है English. सो English में क्या क्या इंपॉर्टेंट है, स्पॉट द एरर, ठीक है, एरर पकड़ना है आपको एक सेंटेंस में या फिर एक पूरा होल एक वर्ड में या फिर एक सेंटेंस में। फिल इन द ब्लैंक्स दिया जाएगा, सिनोनिम एंड एंटोनिम्स दिया जाएगा, स्पेलिंग एंड स्पेलिंग मिस्टेक दिया जाएगा, मिसपेल्ड वर्ड रहेगा तो क्या मिस्टेक है इसमें, ये इंपॉर्टेंट है। इडियम्स बहुत इंपॉर्टेंट है, वॉइस चेंज इंपॉर्टेंट है, वर्ब्स इंपॉर्टेंट है एंड नैरेशन चेंज इंपॉर्टेंट है, जो कि बेसिक है बहुत। आप लोग एक बार बेसिक देख लीजिए। अगर आपको बुक प्रेफरेंस चाहिए तो English का जो ग्रामर पार्ट है वो आप लोग हाईलाइट का जो बुक है पी के मुखर्जी का, उससे आप लोग प्रिपरेशन ले सकते हैं। कॉम्प्रिहेंसिव पैसेज कुछ ऐसे हो सकता है, रह सकता है। That is about all the I think, इससे ज़्यादा uh, कुछ और नहीं है खास, इनको ही करेंगे। तो मैं आपको एक और सजेशन दूँ, आप लोग S S C C G C H S L का, या सबसे बेटर है अगर आप लोग S S C C G L का प्रिपरेशन लेते हैं तो, क्योंकि S S C C G L का कोई अगर टायर वन का जो बुक्स है वो कम्प्लीटली डाइजेस्ट करता है ना, तो उसको डेफिनेटली एसएससी का जो PHARMACIST वैकेंसी है वो मिल जाएगा, ठीक है, आई एम डैम श्योर। तो इसको क्या करना होगा आपको, इसको लिए आपको जो लिंक दिया है अमेज़न का मेरे डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में, उनमें जाना है उन बुक्स को खरीदना है। तीन या चार ही बुक्स है, उसको खरीद लीजिए। सिर्फ और सिर्फ इस वैकेंसी के लिए, अगले मतलब सात जन्मों तक जितना वैकेंसी आएगा आपको काम आएगा, क्योंकि टायर वन सी एच एस एल के लिए जो प्रिपरेशन ले रहा है उसका एक माइंडसेट, उसका एक लेवल ऑफ Qualification के हिसाब से उसका लेवल ऑफ क्वेश्चन सिलेबस थोड़ा हाई स्केल का है। तो उस स्केल का अगर कोई प्रिपरेशन लेता है तो वो तो सी एच एस एल में काम आएगा ही, एज सिमिलर टू जो सी एच एस एल का तो है ही, सी एच एस एल में तो डेफिनेटली ज़्यादा अच्छा वर्क करेगा। एंड उसके साथ साथ जो इस तरीके का वैकेंसी फार्मा से रिलेटेड है इनमें भी बहुत हेल्प करेगा। तो जाइए डाउनलोड कीजिए अभी के अभी वो तीन बुक्स, सॉरी उनको अभी ऑर्डर कीजिए, खरीद लीजिए। कैसे करके English आप चाहे तो नहीं भी खरीद सकते तो ठीक है, English को आप लोग यू कैन बाय द, अगर आपका टेंथ का ट्वेल्थ का बुक है तो उससे ग्रामर कर लीजिए, ठीक है। General Awareness का बुक आपको लेना है मस्ट, एंड एप्टीट्यूड का एक लेना है, एंड Quantitative Aptitude का, और मैं कॉम्बिनेशन भी दूंगा तो वो भी आप खरीद सकते हैं, जिसमें सारे लास्ट मतलब ट्वेंटी इयर्स का एसएससी का क्वेश्चन है टायर वन का, उससे बेटर होगा आई थिंक। वो वाला बुक तो मस्ट खरीदिए, उसमें मिनिमम टेन मॉडल मतलब दस साल का लास्ट जो टायर वन का क्वेश्चन है उनको सॉल्व कीजिए। That is all video, thank you very much for watching. Please subscribe कीजिए चैनल को and press the bell icon.